हेलो फ्रेंस आज की वीडियो में हम डीटेल से सिकाने वाले हैं प्रेंसस कट बलाउज में कपस अटेच करना तो फ्रेंस वीडियो को पूरा देखें जिससे आपको अच्छी समझ में आई तो यहां देख सकते हो फ्रेंस हमने जो पल्ले हैं इसको फ्रेंसस कट में जोड लि कट नहीं करना है और अस्तलला पल्ला में इसको ले toute डहें तो friends जो हमारा यह बलाउज है इसका बस्ट पॉइंट साड़ी नौ इंच पर है देखिए दोनों साइड हमें साड़ी नौ इंच पर पॉइंट लगा लेने है इस तरह से तो दिखिए फ्रेंस आपका size जितना हूँ आपकी size की हिसाब से जितना worst point आये उतने पर हमें cups लगाना है तो फ्रेंस दिखिए ये 36 size का बलाओ जो है तो इसमें शाड़ी 9 inch पर worst point आया है अब हमें cups लेना है और जो हमने point निकाला है इसी पर attach करना है और अब हमें कप्स लेना है कप्स का सेंटर पॉइंट निकालना है पहले हमें कप्स को डवल फोल्ड करना है और इसे फिर से फोल्ड कर देना है और इस तरह हम सेंटर पॉइंट निकाल लेंगे दिखिए जो कप्स का सेंटर पॉइंट निकालना है इसको हमें बस्ट पॉइं अगर चाहें आप तो यहां पर सिल भी लगा सकते हैं हम इसमें सिल नहीं लगाएंगे क्योंकि फ्रेंज यह लहंगी बिलाओ आगर हम देखे कभी कभी निकालना चाहेंगी कभी नुट देंगे और बड़ी आशानी से अपक्षप को निकालकर अलग कर देंगे बहुती अच्छी आएगी तो दिखे इस तरह से हमें टाकी अच्छी से लगा देनी है दिखे फ्रेंज ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा आप सोचेंगे कि हम स्वेशी टाकी लगाएंगी तो हमारी यह टाकी निकल जाएगी बिल्कुल भी नहीं निकलेगी अच्छी से टाकी को बान देना है और इसी तरह से हमें इस सैड दिखे कप्स को अटेश कर लेना है इस तरह से पहली कप्स का सेंटर पॉइंट निकालना है फिर दिखे कप्स को इस तरह से रखना है और शिंगर से प्रेस कर देना है और इस तरह सुई से अच्छे से यहां पर टांक यू इसे बानढा है दो तीन वार यहां पर अच्छे से बानढा है और दीज़े इस तरह हमने दोनों साइड कप्स कोटेश कर लिये है और अब हमें दीखिए मैंठ पल्ला लेना है उसका center point निकालना है सीधी side से पल्ली को double fold कर लेना है इस तरह से बीचो बीच देखिए जो गली की कड़ाई है उसे अच्छे से मिला लेना है और इस तरह देखिए center point निकालना है सीधा line बना देना है और इसी तरह देखिए जो हमारा अस्तल है अस्तरवाली पल्ली को इस तरह से हमें double fold कर लेना है इसका center point निकालना है तो friends अगर यहाँ चाहें दीखी सीधा-सीधा निसान लगा ले और अगर निसान नहीं लगाएं तो इस तरह से cut लगा लें इसे हमारा center point बीचोगी center पता चल जाता है कि यहां से हमारा सेंटर पॉइंट है और दिखी जो हमने कट लगाई इसको हमें दिखी पल्ली पर हमने निसान लगाया हुआ है इस सेंटर में तो दिखी कट को और दिखी जो हमने निसान लगाया इस तरह सी मिला कर रख लेना है और यहां दिखी अच्छे सी फिन से कवर कर से ततरे पल्ला इदर दर नहीं कर सकेगा और अच्छे से लाइक कर पाएंगे आ इस तरह दिखिए च्छे से हमें कर देना है कि पहरे कि अच्छे सेंटर को मिलाती हुए पूरा नीचे तक पिन से सीक्वर कर देना है और दिखिए कले की राउंड सी हमें पिंसे अच्छी सी सिक्यूर कर देना है अगर फैबरिक कम जादा हो जाए तो उसको समाल लेना है उसके बाद में पिंस लगानी है एक फ्रेंस अगर आपके फास पिनना हूं तो दिखिए सुई में धागा फसा लेना है और दिखिए जिस तरह से हमने पिंस उसी तरह से आप बड़ी बड़ी टांकी लगा लेनी है तो दिखिए फ्रेंस हमारा जो यह गला है इन इंची से चोड़ाई में जादा है इसे हम कम करेंगी तो इस तरह हमें पहले निसान लगा लेना है उसके बाद में सिलाई लगानी है तो दिखिए हम लगब हाप इंच पहले हमें निसान लगा लेना है उसके बाद में सिलाई लगानी है इससे क्या है फ्रेंस हमारा कहीं से भी गला कम जादा नहीं होगा बराबर आएगा निशान लगाते समय दियां रखें फ्रेंज जब हमारा निशान बिल्कुल सही आ जाए उसके बाद में ही सिलाई लगानी है और देखिए इस तरह हमने निशान लगाया उसी पर हमने सिलाई लगाई हुई है अब हमें दिखी बीच वाले फैब्रिक को कट कर देना है सिलाई से दो पॉइंट फैब्रिक को छोड़ते हुए ऐस्टा फैब्रिक कट कर देना है इस तरह से दिखी फ्रेंज अगर आपका गलाब बड़ा हो तब ही दिखी हमें निसान लगाना है नहीं तो जिस तरह से हमारी दिखी गली पर कड़ाई है उसी पर हमें उसके किनारी किनारी सिलाई लगा देनी है और इस तरह जो मार्जन है दो पॉइंट का इस पर हमें कट लगा लेने है इस तरह से हलकी हलकी जदा गैराई से नहीं लगाने है ने तो सिलाई कट जाए और इसी तरह से हमें दिखिए बॉटम की साइट सिलाई लगा लेनी है अच्छी से दिखिए पल्ली को अच्छी से मिला लेना है कहीं से कम जादा ना हो दिखिए फ्रेंस हाप इंच का मार्जन छोड़ते हुए बराबर पर सिलाई लगा देनी है क्योंकि फ्रेंस कटिंग करते समय हमने हाप इंच बॉटम की साइट मार्जन लिया हुआ है तो हमें हाप इंच दबाते हुए इस तरह से सिलाई लगा देनी है एक बराबर में सिलाई लगानी है और इस तरह दिखे ब sob की इसट कट लगा लेने है जिस तरह अच्य से फिनीसिंग आ जाए और दिखे पल्ली को पलटने से पहले हमें पिंस को निकाल लेना है इस तरह से सारी पिंस को निकाल लेना है अब हमें अंदर से हाथ डाल कर और इस तरह फैब्रिक को सीधा कर देना है इस तरह से दिखिए पल्ले को हमने सीधा कर लिया है और दिखिए कितने अच्छे से दिखिए यहां गले की सिलाई अंदर ग्राउंड हो गई और देखे जो हमारी कमर की जो सिलाई है वो भी अंदर ग्राउंड हो गई देखे कितनी अच्छी फिनेशिंग आई हुई यह आप देख सकते हो और दिखिए अब हमें दिखिए गले पर एक दिखिए प्रेस लगा देनी है इससी क्या है फ्रेंच यह जो अस्तल है यह बाहर की साथ दिखाई नहीं देखा और गले पर अच्छी फिनिसिंग रहती है द्यान रखना है फ्रेज़ सिलाई को बिल्कुल किनारी किनारी लगानी है इस तरह से और दीखी अब हमें पल्ली को उल्टी तरफ पलट लेना है और इस तरह दीखी एक सिलाई हमें लैनिंग और मैन फैब्रिक को मिलाती हुए लगा देना है और इस तरह हमें इस सेड़् भी सिलाई को लगा लेना है और जब तक हम सिलाई को लगा रही है तब तक अगर आप हमारी चैनल पर नहीं है तब तो आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और अगर आप हमारी चैनल पर पहले से जुड़ी है तो हमारी वीडियो को लाइक कर दें और दूसरों के पास सेयर कर दें तो देखे फ्रेंज से जो हमारा यह फैब्रिक है इस पर देखे नंग लगे हुए है चुटी चुटी जो मोती है वो लगे हुए है तो इस तरह इसको निकाल देना है देखे फ्रेंज सिलाई लगाती से में देख लेना है हमारा फैब्रिक किस तरह से है जो लेंगे वाला फै यहां पर फाइब्रिक आइश्ता है इसको हमें कटिंग कर देना है और इस थरे की हैंड से प्रैस करकि कपस को सीधा कर लेาง है और यह इसका बाडर है इसको हम अटैच कर लेंगे इस थरे इसी कमर बीद्ट पर चा़ने पकिज़ फिरफ love पर ऐखि जो फोंदर की तरफ फोल्ड करकि और इस तरह सी ऐटेच कर दें के आये तो आह सी इस तरह के देख कर हमें सेलाए लगाने है जो यह plan fabric है दियान रखना फ्रेंज जो plan fabric है इसको ही हमें अंदर की तरफ फोल्ड करना है और देखे इसी तरह देखे हमें इस तरह ऊपर की साइड हमें फोल्ड करके सिलाई लगा लेनी है क्योंकि फ्रेंस दिखे जो चोड़ा बॉर्डर होता है उसमें हमें दोनों साइट से लगाने होती है तभी हमारा बॉर्डर अच्छे से सिक्योर होता है अब हम इसका पूरा फाइनल लुक दिखाएंगे तो फ्रेंस इसका पूरा फाइनल लुक देख सकते हो तो फ्रेंस हम आप लोगों से उम्मित करेंगी आप लोगों को ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को जादा से जादा लाइक करें और दूसरों के पास शेयर करें थैंक्यू